आज बनेंगे खस्ता हलवाई स्टाइल फूली फूली कोटा की फेमस कचौड़ियाँ। अब कोटा की जो कचौड़ियाँ हैं, जो राजस्थान में रहते हैं उन्हें तो पता है कि क्यों फेमस है, लेकिन जो राजस्थान में नहीं रहते हैं उन्हें मैं बता देती हूँ कि कोटा की कचौड़ियों में जो हींग का स्वाद आता है ना, वो सबसे ज़्यादा आता है और इसीलिए ये कचौड़ियाँ बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होती हैं और सबको बहुत पसंद आती हैं। तो चलिए फिर फटाफट से हम तैयार करते हैं कोटा की कचौड़ियाँ। तो सबसे पहले हम कचौड़ियों के लिए आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ हमने साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा लिया है। ये वाला कप अगर हम देखेंगे तो तीन कप हमने इसमें मैदा का डाल दिया है। इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक का डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो नमक है वो पूरे मैदे पर अच्छे से लग जाए, मतलब मिक्स हो जाए। तो ये मैदा और नमक को हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें घी डालेंगे, यानी कि मोइन लगाएंगे। तो साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा में हम कम से कम छः से सात चम्मच घी डाल रहे हैं। घी नॉर्मल टेम्परेचर पर है, यानी कि हमने इसे पिघलाया नहीं है। तो हमने इसे मिक्स कर दिया है और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। पूरे मैदा पे घी जो है वो अच्छे से लग जाना चाहिए और जब हम इसे ऐसे बांधें तो ये बंधना चाहिए। अगर आपको ये मिक्सचर ड्राई लगे तो एक दो चम्मच घी के आप और डाल सकते हैं। तो जैसे ही ये शेप ऐसे होल्ड करने लग जाएगा उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे। अब इसका जो आटा हमें लगाना है वो हमें सेमी सॉफ्ट लगाना है, यानी कि जो आटा है वो बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। ज़्यादा टाइट लगाएंगे तो कचौड़ियाँ बहुत टाइट बन जाएंगी, हार्ड बनेंगी, और बहुत सॉफ्ट लगाएंगे तो बहुत सॉफ्ट बन जाएंगी। <laughs> इसलिए सेमी सॉफ्ट आटा लगाना है। और जैसे ही आटा लग जाएगा इसे ढककर 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे, रेस्ट करने देंगे। चलिए तब तक दाल देख लेते हैं। यहाँ हमने आधा कप मूंग की दाल ली है, जिसे हमने अच्छे से धोकर दो घंटे के लिए भिगो दिया था। दो घंटे में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है, फूल जाती है। अब इसका पानी हम अलग कर देंगे और दाल को हम डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में और हम इसे दरदरा पीसेंगे। पूरा पेस्ट नहीं बनाना है, ध्यान रखिएगा, दरदरा ही हमें इसे पीसना है। तो देखिए दाल को हमने पीस कर तैयार कर लिया है और अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं, यानी कचौड़ियों की फिलिंग बनाते हैं। तो तीन से चार चम्मच हमने तेल डाला है पैन में। इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच ज़ीरा, एक बड़ा चम्मच दरदरी पिसी हुई सौंफ, एक बड़ा चम्मच दरदरा कुटा हुआ साबुत धनिया और एक बड़ा चम्मच हमें हींग का डालना है। हींग इसमें ज़्यादा जाएगी क्योंकि हम बना रहे हैं कोटा की कचौड़ियाँ। तो हम इसे 10 से 15 सेकंड के लिए एकदम लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे, ज़्यादा नहीं, 10-15 सेकंड। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सात चम्मच बेसन।
जो जिससे हम चावल वगैरह खाते हैं, खाने के लिए यूज़ करते हैं चम्मच, वो वाला चम्मच, सात चम्मच बेसन लेकर अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे। अब जब ये मिक्स होगा तब हमें इसकी लिक्विड वाली कंसिस्टेंसी चाहिए, लेकिन आप देखिए जैसे ही मिक्स किया ये तो ड्राई हो गया। तो हम क्या करेंगे, बेसन को थोड़ा साइड में कर देंगे और दो तीन चम्मच तेल हम इसमें और डालेंगे और दोबारा से हम बेसन को मिक्स करेंगे। हमें लिक्विड वाली कंसिस्टेंसी इसलिए चाहिए ताकि जो बेसन की भुनाई हो वो बहुत अच्छे से हो। तो लो फ्लेम पर ये देखिए लिक्विड कंसिस्टेंसी आ गई है, तो लो फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे तब तक जब तक कि ये ऐसे ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। बढ़िया से बेसन को हमें भूनना है, बढ़िया सी खुशबू आनी चाहिए और ऐसा कलर आना चाहिए। जैसे ही ये हो जाएगा हम इसमें मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर के डाल देंगे। इसके साथ ही इसमें जाएगा एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। सारी चीज़ों को सिर्फ एक बार हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करते हुए ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक हम इसे अच्छे से और पका लेंगे। मसालों में कमी बिल्कुल मत रखिएगा क्योंकि बाहर का जो कवर है उसमें कोई मसाला नहीं है, इसलिए फिलिंग चटपटी बननी चाहिए। जैसे ही मसाले मिक्स हो जाएंगे, जो दाल का पेस्ट हमने बनाकर रखा था वो हम इसमें डालकर अच्छे से सिर्फ एक बार मिक्स करेंगे। स्टार्टिंग में दाल को पकाना नहीं है, सिर्फ मसाले के साथ में इसे अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। जैसे ये मिक्स हो जाएगा एक दो मसाले और डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और इसके साथ ही एक से डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर। खटाई इसमें बिल्कुल भी कम नहीं होनी चाहिए। अब बस इसे मिक्स करते रहेंगे और एकदम लो फ्लेम पर इसे लगातार हम चलाते रहेंगे। हमें इसे तब तक चलाना है जब तक दाल का जो मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं हो जाता और दाल एकदम बढ़िया खिली खिली नहीं हो जाती। ध्यान रखिएगा फ्लेम लो पर रहेगा, इसे लगातार चलाना है और दाल एकदम ऐसी देखिए खिली खिली हो जानी चाहिए। फिलिंग में अगर थोड़ी सी भी नमी रहेगी तो ये कचौड़ियाँ जल्दी ख़राब हो जाएंगी, अदरवाइज़ ये आठ दस दिन चल जाती है। फिलिंग को ठंडा होने देंगे। आटे को यहाँ पर चेक कर लेंगे, आधा घंटा हो चुका है, आटा बढ़िया सेट हो गया है। तो आटे को दो से तीन मिनट के लिए हम और अच्छे से मसल लेंगे, चिकना कर लेंगे। अब इसकी हम लोग थोड़ी थोड़ी सी लोई तोड़ लेंगे। अब कचौड़ियाँ आपको कितनी बड़ी या छोटी बनानी है ये टोटली आपका चॉइस है। तो इसको थोड़ा सा हमने आटे को तोड़ा, एकदम इसका पेड़ा बना लेंगे, लोई बना लेंगे जैसे पराठे के लिए बनाते हैं, और बीच में से ऐसे जगह बना देंगे, साइड को थोड़ा सा पतला कर देंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे पराठे को भरने के लिए हम एक कटोरी का शेप देते हैं, बिल्कुल वैसे ही देना है। फिलिंग को थोड़ा सा बीच में भरेंगे और थोड़ी थोड़ी सी फिलिंग भरनी है, बहुत ज़्यादा भरेंगे तो कचौड़ियाँ फट जाएंगी, तो थोड़ी थोड़ी सी फिलिंग हम बीच में डालेंगे और इसे इस तरीके से हम पैक कर देंगे।
बिल्कुल जैसा कि पराठे को पैक किया जाता है वैसे ही करना है। और इसमें आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान देना है कि ये फटनी नहीं चाहिए, कहीं से भी गैप नहीं होना चाहिए, फिलिंग कहीं से बाहर नहीं आनी चाहिए। दोनों तरफ से अच्छे से प्रेस करेंगे और साइड्स को इस तरीके से हम दबाएंगे, साइड से इसे थोड़ा सा हम पतला करेंगे। तो ये देखिए बढ़िया सी कचौड़ियाँ बनकर तैयार है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई करने से पहले अपनी हथेलियों पे इसे थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर दे, इससे ये अच्छी फूली फूली बनकर तैयार होती हैं। हर कचौड़ी को डालने से पहले कढ़ाई में इस तरीके से आप थोड़ा हथेली से प्रेस कर दें। फ्लेम जो है पूरे प्रोसेस में लो से मीडियम पर रहेगा। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम गर्म ही होना चाहिए। शुरुआत में कचौड़ियों को टच नहीं करेंगे, जब ये अपने आप ऊपर आने लग जाएंगी तभी हम कचौड़ियों को चलाना शुरू करेंगे और उन्हें धीरे-धीरे हल्के-हल्के हाथों से हम पलटना शुरू करेंगे। ध्यान रखिएगा, स्टार्टिंग में हमें कचौड़ियों को टच नहीं करना है, अपने आप उन्हें हल्की-हल्की आंच पे पकने देना है। वो जैसे ही ऊपर आएंगी तभी हम उन्हें टच करेंगे। तो ये देखिए कैसे बढ़िया सी ये फूल कर तैयार हुई हैं। इन्हें इसी तरीके से लो से मीडियम फ्लेम पर पकाना है और तब तक पकाना है जब तक आपको इनका ऐसा बढ़िया गोल्डन सा कलर नहीं मिल जाता। और आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं थोड़ा और क्लोज़ करके दिखाती हूँ कि ये कितनी बढ़िया फूल कर तैयार हुई हैं। तो बस इसे इसी टाइम तक हमें फ्राई करना है, क्योंकि जब हम इन्हें बाहर निकालेंगे तब भी इनकी जो कुकिंग है वो चलती रहती है। तो जब आपको ऐसा कलर मिल जाए एकदम बढ़िया सा गोल्डन सा, तब आप इन्हें बाहर निकाल दीजिए और साइड में रख दीजिए। तो बढ़िया गर्मा गर्म फूली फूली कोटा की कचौड़ियाँ तैयार है। आप इन्हें चटनी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया खस्ता बनी है ये। जैसे ये ठंडी हो जाएंगी आप इन्हें किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए और 8-10 दिन तक आराम से इसे खाइए। कहीं ट्रैवलिंग के लिए भी जा रहे हैं तो इसे साथ में लेकर जा सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।